समिधान हमें समिधान बचाना है और समिधान से दिये हुए अधिकारों को भी हमें बचाना है इसलिए गड़वंदन यह जो लोग कह रहें कि महा मिलावट का गड़वंदन है हम उन्हें बताना चाहते हैं यह महा गड़वंदन का नहीं ये महाँ परिवर्तन का गडवंदन है जो देश में परिवर्तन लाने का काम करेगा और ये गडवंदन आज जरूर हुआ है लेकिन जो राजनीत का इतिहास जानते होंगे वो जानते होंगे कि एक बाद डॉक्टर भीमरा अमेटकर जी और डॉक्टर राम मनोलोया जी मिलकर के काम करना चाते थे जिस समय देश की परस्टियां दूसरी थी हमारा देश आजाद हुआ था लेकिन आवादी के जादे लोगों को हक और सम्मान नहीं मिल पारा था उनकी लड़ाई कमजोर हो रही थी उस समय डाक्टर भीमरा मिलकर जी और लोया जी मिलकर के काम करना चाते थे लेकिन समय ने मौका नहीं दिया वो दोनों मिलकर के काम नहीं कर पाए लेकिन उसके बाद नेता जी और मानिमर काशी राम जी ने मिलकर के इस उत्तपदेश में बदलाव लाने का काम किया था दोनों एक साथ हो गए थे और उस समय जो परिवर्तन आया था वो आप जानते हैं कि कैसा परिवर्तन आया था और उसके बाद आज हमें मौका मिला इसलिए हमने समझाता किया है और समझाता इसलिए भी है कि आवादी के ज्यादे लोग जो जमीन पे रहे रहे हैं जो किसान है जो कमजोर है जो दुखी है उनके साथ भेदवाव हो रहा है इसे जरूरी था ये समझाता करकर के उनको सम्मान दिलाने का काम करना है वैसे तो चुनाओ क्योंकि आजकल जानकारी सब पर है और अगर कोई सूचना दिली से चलती है लखनों से चलती है या देश के किसी कौने से चलती है तो वही जानकारी हमारे गाउं में भी पहुंच जाती है आज वैसे साधन है आज वैसा इंतजाम है आज भारती जंता पार्टी अपने 2014 के घोषनपत को याद नहीं कर रही है बताओ 2014 का भारती जंता पार्टी ने जो वादा किया था कि अच्छे दिन आएंगे बताओ कितने लोग के अच्छे दिन आगए हैं कितने नौज़मानों को नौकरी मिल गई और कहा था कि अगर पैदावार होगी और गन्ने का भुफटान करना पड़ेगा तो 14 दिन के अंदर हम गन्ने का भुफटान करा देंगे बदलाव ला देंगे बताओ क्या हालत हो गई है पांस साल और दो साल की सरकार में आज ये जन्ता हिसाब किताब केवल पांस साल का नहीं मांग रही है हमारे बाबा मुख्वंती जी के दो साल का भी हिसाब किताब जन्ता मांग रही है साथ साल के हिसाब किताब में बताओ आओ आपको क्या मिला है हमारे किसान भाई दुखी कहा था उनको हम आए दो गुनी कर देंगे उनकी लागत का देड़ गुना मुनाफ़ा देंगे हमारे किसान भाई बैठे होंगे बताओ किस फसल का आपको देड़ गुना मुनाफ़ा मिल गया किसी फसल का मिला हो तो बताईए हमें आप और आए दो गुनी हुई हो तो बताओ दो गुनी आए नहीं हुई और आपके बोरी से चोरी हो गई पांच किलो की खादगी के नहीं हो गई कमाल की सरकार है जिने पूरी इमानदारी से खाद बेनी थी पांच किलो की चोरी हो गई के नहीं हो गई और जो सिलिंडर बटे हैं अगर नाप लोगे तो उसमें से भी गैस निकाल लिये हैं पता कर लेना कितने किलो गैस निकाल लिये हैं इनोंने जो चूले दिये थे सिलिंडर दिये थे बताओ कितने गरीब हमारे भरा पा रहे हैं जिस समय दिये थे उस समय महगाई क्या थी और आज महगाई क्या है कितने हमारे गरीब सिर्ण भरा पाएं और अगर भारती जन्ता पार्टी के लोगों के भाषण सुने हम तो उनका भाषण सोचाले से सुरू होता है उस सोचाले पर ही खतम हो जाता है और ऐसे सोचाले बताए है जिन सोचालों में अभी तक पानी नहीं पहुँच पाया है अगर भारती जंता पार्टी के लोग आई होंगे तो खहरे होंगे अपने इतने सोचाले बनाए इतने करोड़ों सोचाले बना दिये कोई आया भाजबावाला के नहीं आया सोचाले बताने ये पत्तिकार साथी जानते होंगे बहुत सोचाले बताए होंगे उन्होंने और देखिए कैसे सोचाले बताए पहले सोचाले बनता था एक गड़े वाला और भाती जनता पाठी बना रही है दो गड़े वाला सोचाले ना पहले पानी मिला ना अच्छे दिन वालों ने पानी दिया तो बताओ सोचाले जाओ कैसे बिना पानी की बताओ और जाडू किसने उठाया सुच्च भारत के नाम पर आप से हम से सब से पैसा ले लिया विजो डीजल जो पेट्रॉल भारा हैं ये सुच्च भारत के नाम पर उसमें से भी पैसा ले लिया हमें और आपको समझाया के नोट बंदी हो जाएगी तो काला धन और भर्षाचार खतम हो जाएगा बताओ कितना भर्षाचार खतम हो गया कितना काला धन खतम हो गया हमारा आपका पैसा जमा कराया और बड़े बड़े उद्योग पती पैसा ले करके भाग गए केवल हम और आप जानते होंगे कि दो चार नाम हम तीन चार नाम जानते होंगे जादे से जादा लेकिन सही हिसाब किताब लाओगे तो 36,000 उद्योपती अभी तक भारत छोड़ करके जा चुके हैं और वही पैसा ले गए जो हमारा आपका बैंकों में जमा हुआ था तो हम पूझना चाहते हैं कि कितना काला धन और कितना भश्चाचार खतम हो गया है इसलिए सात्यों केवल हिसाब किताब दिल्ली सरकार का नहीं है दो साल के उत्तफदेश की सरकार का भी सवाल है और हमारे बाबा मुख्यमंत्री जी वो आए कि नहीं आए अभी अभी नहीं आए हैं बाद में आएंगे उनके विचार कमाल के विचार हैं उनके उन्होंने ऐसा ग्यान दिया के एलेशन कमिशन को उन्हें बंद करना पड़ा हम तो कहेंगे एलेशन कमिशन को उन्हें बंद मत करिये वो जितना घूमेंगे उतना ही समाजवादी पार्टी और गडवंदन का बोट बड़ेगा अगर उन्हें रोग दोगे तो हमारा बोट भी रुख जाएगा अभी सुना होगा कुछ दिन पहले हमारे बाबा मुक्ष्मंत्री जी कह रहे थे कि अगर सम्मिदान ना होता तो हम भेंश चरारे होते हैं अब ये बात आप कह सकते हों हम नहीं कह सकते हैं तो बताओ अगर हमारे और आप के बारे में ये सोच रखते हो मुक्ष्मंत्री कहते हैं कि अगर सम्मिदान ना होता तो हम भेंश चरारे होते ही तो हो सकता है जो हमारा खेती करता है गरीब उसके लिए भी कुछ विचार रख रहे हो जो हमारे भेड़ चला रहे हैं कई लोग उनके बारे में भी कुछ सोचते होंगे और भी धर्ती के खराब से खराब काम हमारे आपके बीच के लोग कर रहे हैं हो सकता है, वो भी कुछ सोच रहे हैं उसके बारे में भी, लेकिन हम उने कहना चाहते हैं, कि हमारा काम कुछ भी हो, लेकिन इस चुनाव में, ये जमीन के लोग और गरीब लोग आपको शबग सिखाने का काम करेंगे, क्योंकि दो साल में कोई काम नहीं हुआ है अगर कोई काम किया है तो उन्होंने ठोको नीती जारागू की है ठोको नीती मुख्यमंती जी ने कहा कि ठोको और उस ठोको के चक्कर में हमारी पुलिस को समझ में नहीं आया किसको ठोक दें और कभी जनता को समझ में नहीं आया कि पुलिस को कब ठोक दें तो आप उत्तव देश में देखे होंगे कहीं पुलिस जनता को ठोक रही है और कहीं जनता पुलिस को ठोक रही है ऐसे ठोको नीती लागू करने वाले हमारे बाबा मुक्त मंतरी इन पुलिस की वाले साथियों को दुनिया की सबसे बेहतीन विवस्था दीती सौ नम्मर वाली और इसलिए दीती के फॉन करो तो पुलिस मदद के लिए पहुँच जाए लेकिन पता नहीं बाबा मुख्छंदी ने पुलिस को क्या कर दिया इनों ने ये सौ नम्मर भी खराब कर दी वो वही बीमारी लगा दी जो पहले बीमारी थी बताओ सौ नम्मर खराब कर दिया कैं नहीं कर दिया और पुलिस भरती भी हमने आसान की जो नौज़मान जानते होंगे पुलिस भरती पहले एक परिशा दो परिशा और तीन-तीन साल लगते थे तब जाके नौजवानों को पुलिस में भड़ती हो पाती थी बहुत जगे खाली है हमने कहा कि इतनी परिशा देने क्यों चाहिए परिशा और सुधाल लाने का काम किया और फैसा लिया कि जो नौजवान दसमा बरमा पास कर रहा होगा और अगर दोड़ के दिखा देगा जो आगे होगा वो अपने आप भड़ती हो जाएगा उसे कोई परिशा नहीं देनी पड़ेगी वो सवाजवादी लोगों ने करके दिखाया और हो सकता है पुलिस के लोग यहां खड़े हो उसी भड़ती के लोग होंगे कुछ यहां हो सकता है खड़े हो जो मेरिट वाले हैं इन्हें हाथ दिखाने की जरूत नहीं है चेहरा ही बता रहा है कि यह बिना परिशा के केवल दस माँ बार माँ पास करके और दोड़ करके भड़ती हुए है यह लिए नौजमान साथियों भरोसा दिलाना चाहते है उत्तपलेस में हुआ है तो आने वाले समय में दिल्ली सरकार में भी मौका मिलेगा तो इसी तरीके से चाहे फौज हो चाहे पैरा मिलिटरी हो इसी तरीके से नौजमानों को भड़ती करके उन्हें नौकरी और रोजगार देने का काम करेंगे आज नौकरिया नहीं है रोजगार नहीं है हाज सब खतम कर दीए नौकरी रोजगार बड़े उद्योग लगने थे वादा किया कोई उद्योग लगा हो तो पताएं बड़े उद्योग पती बुलाए थे लखनों में वादा करके गए थे कि हम उद्योग लगाएंगे कारखाने लगाएंगे लेकिन अभी तक बाबा मुखिमनती कोई कारखान उद्योग नहीं लगा पाएं उत्त अप्रेश में नौकरी तो दूर कोई रोजगार का इंतजाम नहीं कर पाएं है जो हालात हैं हमारे नौजवान जानते होंगे कि 45 साल में सबसे ज़्यादा अगर बिरोजगारी कभी बड़ी है तो ये भारती जन्ता पार्टी की सरकार में बढ़ी है आज बिरोजगारी की गिंती नहीं कर रहे है हमारे नौजवानों का भविस जंदकार में डाल दिया आज हमारे नौजवान भविस नहीं देख सकते क्योंकि जो गलत नीतिया हैं उनसे भविस बेतर नहीं होने जा रहा है हमारे किसान गरीवी के कारण और जो बैंकों का बोज है उसके कारण आत्मत्या कर रहे हैं इतनी आत्मत्या किसानों ने कभी नहीं की होगी जितना भारती जंता पार्टी की सकार में हुई आत्मत्या इसी तरह सिख्षा मित भी आत्मत्या कर लिए ये रोजगार सेवाग इनको भी बादा किया था सिख्षा मित को भी बादा किया था वीपेट वालों को भी बादा किया था अन्देस्टिकों को भी वादा किया ये पुरानी पेंशन वाले वी जानते उन्हें भी वादा किया हर एक को धोका अगर किसी ने दिया है तो ये भारती जंता पार्टी के लोग उन्हें धोका देने काम किया इल्जे साथियों जहां धोका मिला हो छल से सरकार बनाई हो ये समय मिला है सबक सिखाने का और याद कीजिए जब आपके बच्चे स्कूल जाते थे यही समाजवादी लोग हैं जिन्होंने बच्चों को दूद और फल दिनाना सुरू कर दिया था स्कूलों में इस सरकार ने छीन लिया आपके बच्चों को बड़तन मिलने जा रहे थे क्योंकि जब स्कूलों की हालत देखते थे एक तो पढ़ाई अच्छी नहीं टीचर नहीं आ रहे और हमारे बच्चे भी जब बड़तन में नहीं थे तो खाना ऐसे ही खा लेते थे इसे कभी किसी ने बड़तन दिलवाए हैं बच्चों को ग्लास और प्लेट वो समाजवादी सरकार में बच्चों को मिलना शुरू हो गया था हफते में एक दिन दूद और फल मिलता था इन बाबा मुख्यवंती ने वो भी छिन लिया महीं समाजवादी पैंशन मिलना शुरू हो गई थी हम चाहते थे कि गरीब परिवार की महिलाएं उनको समाजवादी पैंशन मिल जाए पांस सुर रुपया मिलना शुरू हो गया था और बड़े पैमाने पर मिलना शुरू हो गया था उत्तप्रेस में आने वाले समय में सरकार समाजबादियों की बन जाती तो एक हज़ार रुपई हम महलाओं को देते गरीब परिवानों तक पहुचा देते लेकिन सरकार नहीं बनी इसी सरकार ने وہ समाजबादी पेंचन छीन ली हम अपने तमाम गरीब लोगों को बताना चाहते हैं तीन हजार रुपया समाजवादी पेंशन हम गरीब लोगों को देने का काम करेंगे। इसलिए आज विकलां को नहीं मिल लेई विद्वा को अलग पेंशन। सबी समाजवादी पेंशन बेंगे। ये जो सुभधाएं दी इसले दी कि गरीब हमारा खुशाल हो जाए तरक्य कर जाए लेकिन तरक्य नहीं हुई इन्होंने तरक्य रोख ली और क्या हालत पैदा कर दी उत्तपलेश की ये कहते हैं कि सबसे ज्यादा अच्छे विचार किसी के हैं भारती जनता पार्ड़ी के हैं सबसे अच्छे सिस्टाचार किसी का है तो भारती जनता पार्ड़ी का है सीताबुर के साथ ही हो हमने देखा था टीवी में कि पहली वार किसी जन प्रदिनी ती और जन प्रदिनी के ऊपर चपल उठाई गई थी यहां तो वो पूरी नहीं हुई जिसकी भी हसरत रही होगी चपल मारने की वो बात पूरी नहीं हुई होगी लगन हमें खुशी है कि संत कवी नगर के जनप्रदिदों ने वो अपनी हसरत पूरी कर ली और एक जनप्रदिदी ने दूसरे जनप्रदिदी को 21 जूते की सलामी जी थी आपने टी वी पे दिखा होगा بتाओ 21 जूते की सलामी हुई थी कैंने हुई थी पत्तिकार साठियों ने बॉला कि वliter 21 नहीं थे 12 थे हमने कहा कि अगर 20 बचाब न किया होता आपने तो वो पूरे के पूरे 21 जूतों की सलामी थी बताओ ये भासी जन्दा पार्टी है दो साल में कोई काम हुआ हो तो बताओ आप जो काम बिधाईग जी नेरेन वर्मा जी ने शुरू किये थे सब रुख गए के नहीं रुख गए बताइए आप पीशे तक खड़े हैं लोग चाहें वो स्कूल का, चाहें वो गाओं का, चाहें सड़क का, चाहें बिजली का सब काम रोग दिए जैसे गाओं में कभी कभी बीमारी होती है, गला गोंटू बीमारी वैसे ही भारती जन्ता पार्टी को है, काम रोखो बीमारी कहीं काम चला होगा ये तुरन तुस काम को रोब देंगे हिजे साथ ये चुनाव सबक सिखाने का भी एन लोंग हो दिल्ली वाली सरकार के वादे याद हैं के नहीं याद हैं आपको 2014 में जो जो वादे किये थे आपको क्या सीतापुर में भी प्रधानमंती जी आये थे पिछली बाद लखीम पूर आये होंगे तो सिखाली वाली बातें याद हैं आपको 2014 में कहके गए थे कि जितने भी गरीब हैं जिन पर करोणों मुकदमें लगे हुए हैं उन मुकदमों को खतम करने का काम भारती जन्ता पार्टी की सरकार करेगी बताओ एक भी गरीब पर मुकदमें खतम हुए हो तो बताईए है आप और अगर अध्यन करेंगे जानकारी करेंगे तो पिछले पांस साल में खासकर दलित पिछडे और अल्प संगों पे लगबख पचास लाग और मुकदमें इनकी सरकारों ने बढ़ाने का काम किया है धोखा दिया किसान को धोखा दिया नौजवानों को धोखा दिया वेपारियों को बताओ वेपारी साथियों के साथ नुकसान हुआ कैं नहीं हुआ जीस्टी से अजय एजय को आधीमें